नमस्ते बच्चों, आज हम सब इस वीडियो के माध्यम से षष्ठ पाठ का अभ्यास कार्य करेंगे। तो आज संस्कृत कक्षा में पुनः आप सभी बच्चों का स्वागत है। तो षष्ठ पाठ जिसका नाम है यस्य बुद्धि ही तस्य बलम, इस पाठ का हम सब अभ्यास कार्य करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अभ्यास कार्य। पहला प्रश्न, पाठम पठित्वा वदन्तु लिखन्तु च आम अथवा न, अर्थात पाठ को पढ़कर पढ़ करके बताइए कि ये सही है या गलत है। पहला है, किम काकः वृक्षे वसति स्म, क्या कौवा वृक्ष पे रहता था? तो यहाँ पे होगा आम। दूसरा, किम सैनिकाः सर्पस्य विनाशस्य उपायम अचिंतयन, क्या सैनिकों ने सांप के विनाश का उपाय सोचा? तो इसका उत्तर होगा ना, क्योंकि सैनिकों ने नहीं सोचा बल्कि कौवे ने सोचा, इसलिए यहाँ पे उत्तर इसका न हो जाएगा। तीसरा, किम सर्पः कुटीरे वसति स्म, इसका भी उत्तर होगा न, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो है कौवा कुटीर में नहीं बल्कि कोटरे में रहता था, इसलिए यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा न। कुटीर मतलब झोपड़ी होता है, कोटरे मतलब बिल होता है, तो यहाँ पे इसका उत्तर न हो जाएगा। अगला है चौथा, किम राजकुमारः प्रतिदिनं सरोवरम आगच्छति स्म, क्या राजकुमार प्रतिदिन सरोवर में नहाने के लिए आते आता था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आम। पांचवा, किम काकी हारम कोटरे अक्षिपत, क्या काकी ने हार को कोटरे में बिल में छिपा दिया? इसका भी उत्तर होगा आम। और छठा, किम काकः सर्पस्य वधम अकरोत्, क्या कौवे ने सांप का वध किया? तो इसका उत्तर होगा ना, क्योंकि कौवे ने नहीं किया बल्कि सांप का वध आपको पता है किसने किया, सैनिकों ने किया। अब चलते हैं प्रश्न संख्या दूसरा पे। मंजूषायाः उचितं पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयन्तु, मंजूषा में से उचित पद को चुनते हुए खाली स्थान को भरना है। पहला प्रश्न है, एकस्मिन, यहाँ पे उत्तर लिखा हुआ है, ये सभी उत्तर हैं, ये जो ग्रीन अक्षर में है ये सभी आंसर ही हैं, जिससे कि आपको करने में आसानी हो, तो आप आसानी से कर सकते हैं। पहला है, एकस्मिन वृक्षे काकः वसति स्म। दूसरा, काकः स्व शावकान, यहाँ पे स्व शावकान होगा, काकः स्व शावकान स्नेहेन, स्नेहेन यहाँ पे होगा, स्नेहेन पालयति स्म। तीसरा, सर्पः शावकान अखादत। चौथा, राजकुमारः सरोवरं प्रतिदिनम् आगच्छति। और पांचवा, वस्त्राणि अवतार्य शिलायां स्थाप्यति।
अगला है प्रश्न संख्या तीन, मंजूषायाः उचितं पर्याय पदम चित्वा लिखन्तु। मंजूषा में से उचित पर्याय पद अर्थात समान अर्थ वाले शब्द को चुन के लिखना है। तो यहाँ पे लिख दिया गया है, दृष्टवा मतलब होता है अवलोक किया, लब्धवा अर्थात नित्वा, लब्धवा का मतलब होता है ले करके, तो नित्वा का मतलब भी लेकर होता है, इसलिए दोनों समान है। गृहीत्वा मतलब ले करके, प्राप्य मतलब भी प्राप्त करके, गृहीत्वा मतलब प्राप्त करके और प्राप्य माने भी प्राप्त करके। सर्पा मतलब सांप होता है, तो इसका पर्यायवाची हो जाएगा भुजंग माने भी सांप होता है। समीप मतलब पास में, तो पार्श्व माने भी पास में। यहाँ पे दृष्टवा है, दृष्टवा का मतलब होता है देख करके, तो अवलोक्य माने भी देख करके होता है। तो इस प्रकार से ये सभी एक दूसरे के पर्यायवाची पद हैं। अगला प्रश्न है चौथा, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि एक पदेन वदन्तु लिखन्तु च। अर्थात इन प्रश्न का उत्तर एक पद में देना है, एक शब्द में देना है। यहाँ पे उत्तर लिख दिया गया है, ये सभी ये सभी जो यहाँ पे आंसर है आप देख सकते हैं। पहला प्रश्न है, काकः काकी च कान स्नेहेन पालयतः स्म। अर्थात कौआ और उसकी पत्नी काकी जो है किनको, किसको स्नेहपूर्वक जो है पालती, पालते थे? तो स्वशावकान, अपने बच्चे को। इसका उत्तर हो जाएगा स्वशावकान। दूसरा, सर्पः कान अखादत। सर्पः कान अखादत, यहाँ पे अखादत होगा, अर्थात सांप ने किसको खा लिया? तो इसका उत्तर हो जाएगा शावकान, मतलब पक्षी के, कौवे के बच्चे को। तीसरा, राजकुमारः कुत्र वस्त्राणि स्थापयति स्म। राजकुमार अपने वस्त्रों को कहाँ पे रखता था? तो इसका उत्तर हो जाएगा शिलायाम, अर्थात शिला के ऊपर, पत्थर के ऊपर। चौथा प्रश्न, काकी चंचवा किम धृत्वा कोटरे क्षिपति। अर्थात काकी ने अपने चोंच में धारण करके क्या कोटरे में छिपा दिया? तो यहाँ पे होगा हारम, अर्थात काकी ने क्या किया, हार को जा करके सांप के बिल में वहाँ पे फेंक दिया। पांचवा, सैनिकाः कान अनुसरन्तः अगच्छन्। सैनिक, सैनिकों ने किनका अनुसरण किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा काकी, अर्थ काकीम अर्थात काकी की। और छठा, सैनिकाः कोटरे कम अपश्यन। सैनिकों ने कोटरे में, बिल में क्या देखा? तो उसने देखा सर्पम, अर्थात सांप को उसने बिल में देखा। अगला प्रश्न है पांचवा प्रश्न, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्ण वाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्न का उत्तर पूरे वाक्य में लिखना है और बताना भी है, बोलना भी है। पहला प्रश्न, सर्पः शावकान दृष्ट्वा किम अचिंतयत। अर्थात सर्प ने शावकों, शावक को देख करके, कौवे के बच्चे को देख करके क्या सोचा?
तो क्या सोचा उसका उत्तर हम लिखेंगे यहाँ पे इस प्रकार से। उत्तर, अहम अवश्यमेव एतान शावकान भक्षयिष्यामि। मैं अवश्य ही इस शावक को, इस पक्षी के बच्चे को मैं खा जाऊँगा, ये उसने सोचा। अहम अवश्यमेव एतान शावकान भक्षयिष्यामि। प्रश्न दूसरा देखिए, कः सर्पस्य विनाशाय उपायम अचिंतयत। किसने सांप के विनाश के उपाय के बारे में सोचा? तो उत्तर हो जाएगा, काकः सर्पस्य विनाशाय उपायम अचिंतयत। अर्थात काक ने, कौवे ने सांप के विनाश का उपाय सोचा। तीसरा प्रश्न, सर्पं मृतम दृष्ट्वा काकः काकी च कीदृशौ अभवताम। अर्थात सांप को मरे हुए देख करके कौवा और उसकी पत्नी ने क्या सोचा? काकः काकी निश्चिंतौ अभवताम। अर्थात दोनों जो है निश्चिंत हो गए कि अच्छा हुआ सर्प मारा गया। प्रश्न संख्या चार, के सर्पस्य वधम अकुर्वन। सांप का वध किसने किया? तो उत्तर होगा सैनिकाः सर्पस्य वधम अकुर्वन। सैनिकों ने सांप का वध किया। प्रश्न संख्या पाँच, वृक्षस्य कोटरे कः वसति स्म। वृक्ष के बिल में कौन रहता था? तो यहाँ पे उत्तर हो जाएगा वृक्षस्य कोटरे कृष्ण सर्पः वसति स्म। अर्थात वृक्ष के बिल में कौन रहता था? तो वहाँ पे कृष्ण सर्प अर्थात काला सांप, कालिया सांप वहाँ पे जो है रहता था। प्रश्न संख्या छः है, इसमें स्थूल पद के आधार पे आपको प्रश्न निर्माण करना होता है। मतलब आपके बुक में जो मोटे-मोटे जो अक्षर दिए रहते हैं सभी वाक्यों में, उसके स्थान पर, मतलब वो उसके स्थान पर वो जिस वचन में होगा, जिस लिंग में होगा, जिस विभक्ति में होगा, हम उसी के आधार पे उसका प्रश्न निर्माण वाला जो पद होता है, मतलब एक ऐसा शब्द होता है, पद होता है, जिससे कि प्रश्न निर्माण की प्रक्रिया पूरी होती है। तो यहाँ पे हम उन्हीं शब्दों से यहाँ पे प्रश्न निर्माण करेंगे। और प्रश्न निर्माण करने के बाद क्या करेंगे, अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह जरूर लगाएंगे। चूँकि प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाएंगे तो क्या होगा, प्रश्न वो हमारा नहीं बनेगा। तो देखते हैं, पहला प्रश्न है, काकः काकी च वृक्षे अवसताम। मतलब काकः और काकी दोनों वृक्ष के ऊपर रहते थे। तो अब प्रश्न आपको बनाना है वृक्ष के ऊपर, वृक्ष के ऊपर प्रश्न बनाना है। तो ये स्थानवाचक शब्द है, ये वृक्ष स्थानवाचक शब्द है। तो यहाँ पे हो जाएगा काकः काकी च कुत्र अवसताम। कुत्र मतलब कहाँ, कहाँ रहते थे, ये प्रश्न बन गया और प्रश्नवाचक चिन्ह लग गया। हालांकि यहाँ पे कस्मिन भी होगा, कुत्र भी होगा, कस्मिन भी लिख सकते हैं, कुत्र भी लिख सकते हैं। दूसरा है, काकः विलापम कुर्वन्ति काकीम अपश्यत। काक ने विलाप करते हुए काकी को, मतलब अपनी पत्नी को देखा। तो यहाँ पे आपको प्रश्न बनाना है काकीम के ऊपर, तो यहाँ पे हो जाएगा काम। काकः विलापम कुर्वन्ति काम अपश्यत, मतलब किसको देखा।
प्रश्न संख्या तीन, राजकुमारः प्रतिदिनं सरो सरोवरम आगच्छति। तो यहाँ पे राजकुमार पे हम बनाएँगे प्रश्न तो बनेगा कह प्रतिदिनं सरोवरम आगच्छति मतलब कौन प्रतिदिन सरोवर में आता था। चौथा प्रश्न, काकी हारम अनयत। अब काकी पे प्रश्न बनाना है हमें तो यहाँ पे हो जाएगा काकी स्त्रीलिंग शब्द है तो यहाँ पे प्रश्न बनेगा का के का तो इस पे बनेगा का हारम अनयत, का हारम अनयत। पांचवा, सैनिकाः कोटरे कृष्ण सर्पम अपश्यन। सैनिकाः कोटरे कृष्ण सर्पम अपश्यन। सैनिक ने, सैनिकों ने क्या देखा? बिल में काले सांप को देखा। तो आपको प्रश्न बनाना है कोटरे के ऊपर तो बनेगा सैनिकाः कृष्ण सर्पम कुत्र अपश्यन। यहाँ पे कुत्र हो जाएगा, कुत्र आप ऐसे लिख सकते हैं, कुत्र, कुत्र, कुत्र अपश्यन, इस प्रकार से। छठा प्रश्न है, कृष्ण सर्पम मृतम दृष्ट्वा काकः काके च निश्चिन्तौ अभवताम। इस पे काकः काकी पे बनाना है प्रश्न, काकः काकी पे, तो यहाँ पे द्विवचन है, तो कृष्ण सर्पम मृतम दृष्ट्वा को निश्चिन्तौ अभवताम, कौ निश्चिन्तौ अभवताम। यहाँ पे कौ ऐसे हम लिखेंगे द्विवचन में, कौ निश्चिन्तौ अभवताम, और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह जरूर यहाँ पे लगा देंगे, जैसे कि हमारा प्रश्न है वो समझ में आए। अगला प्रश्न है सातवां। सातवां प्रश्न में क्या करना होता है आपको पता है कि इसमें कहानी के अलग-अलग लाइन यहाँ पे दिए रहते हैं, मतलब जो कहानी आपने पढ़ा है उसके अलग-अलग लाइन दिए रहते हैं, लेकिन वो क्रम में नहीं रहते हैं। क्रम में अर्थात है कि पहले कौन सी घटना घटी, उसके बाद कौन सी घटना, उसके बाद कौन सी घटना, मतलब जो घटना पहले होती है उसको पहले, दूसरे को दूसरे में, तो उस प्रकार से ये सब नहीं है। ऊपर जो आप देख रहे हैं ये सब, ये सब आगे पीछे करके दिया हुआ है। आपको क्या करना है कि इस सबको क्रम में सजा देना है, बस ये काम करना होता है। मतलब पहले इसमें आपके हिसाब से, कथा के हिसाब से इसमें से कौन पहले होगा, तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं ये उत्तर उसका लिख दिया गया है। जो पहले में होगा वो पहले में है, जो दूसरे में होगा दूसरे में है, जो तीसरे में होगा तीसरे में है। इस प्रकार से ये आप जो है कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।